Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज 30 जून 24 को नीट का री रिजल्ट जारी होगा। ये कब होगा इसके विषय में हम बातचीत करेंगे, साथ ही साथ ये चर्चा भी करेंगे कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस रहेगी और ये आपको कैसे डाउनलोड करना है, क्योंकि डाउनलोड करने का जो प्रोसीजर है वो चेंज हो चुका है। तो सबसे पहले हम बात करें कि ये रिजल्ट कब तक आने की पॉसिबिलिटी है। तो ये रिजल्ट आज 30 जून 24 को इवनिंग नाइट में आने की पॉसिबिलिटी है, यानी कि ये इवनिंग में आ सकता है या फिर नाइट में आ सकता है, लेकिन आज इसके आने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। अब बात करते हैं कि इस रिजल्ट में क्या इंक्लूड होगा। तो ये जो रिजल्ट है वो सभी 23,33,297 कैंडिडेट के लिए रीपब्लिश होगा और ये 30 जून 24 को आज ही पब्लिश होगा। इन 23,33,297 कैंडिडेट में 813 कैंडिडेट का न्यू स्कोर आएगा। 813 कैंडिडेट का न्यू स्कोर आएगा जिसने 23 जून 24 को री एग्जाम दिया था। ये ग्रेस मार्क्स वाले स्टूडेंट हैं। जो बाकी बचे हुए कैंडिडेट हैं उनका स्कोर है वो पहले वाला स्कोर ही रहेगा। इनमें 715 ग्रेस मार्क्स वाले कैंडिडेट भी हैं जिनका ग्रेस मार्क्स हटा करके वो रिजल्ट पब्लिश होगा। उसमें पुराने वाला ही रिजल्ट रहेगा, उसमें ग्रेस मार्क्स हटा दिए जाएंगे इन 715 कैंडिडेट्स का। इसके बाद में जो नया रिजल्ट होगा उसमें सभी कैंडिडेट्स की रैंक भी चेंज होगी, कैटेगरी रैंक भी चेंज होगी और all India rank for counselling के लिए जो रैंक आती है वो भी चेंज होगी इन सभी 23,33,297 कैंडिडेट्स की, जो 30 जून को रिजल्ट आएगा। अब ये रिजल्ट हमने कैसे चेक करना है और इसकी खास बात क्या है, इसमें ध्यान में रखने वाली बात क्या है, तो इसकी जो वेबसाइट है जहां पर एनटीए की आप एक्टिविटीज देखते हैं, exams.nta.ac.in/NEET, तो इस वेबसाइट पर जैसे ही आप विजिट करेंगे यहां पर click here to download score card पर आपने क्लिक करना है। तो इसकी आप इस वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। NEET 24 score card link यहाँ लिखा हुआ है, click here for NEET 24 score card पर क्लिक करेंगे आप तो ये इंटरफेस आ जाएगा। ये आप डायरेक्ट भी गूगल सर्च में डाल सकते हैं neet.ntaonline.in/। तो ये लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, जहां से आपने ये रिजल्ट चेक करना है इस लिंक से। अब यहां आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, कैंडिडेट ईमेल डालना है और मोबाइल नंबर डालना है यहां पर कैंडिडेट के। फिर कैप्चा डालने के बाद में सबमिट करना है।
मैं आपको बता दूं कि इससे पहले ये रिजल्ट है एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से ही ओपन होता था, लेकिन एनटीए ने ईमेल आईडी और कैंडिडेट मोबाइल इस बार एक्स्ट्रा जोड़ दिए हैं ताकि एनटीए की जिस प्रकार से 718 और 719 की गड़बड़ी पकड़ी गई थी, इस प्रकार की कोई गड़बड़ी पकड़ी ना जा सके, इसलिए कैंडिडेट के ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर इसमें और देना आवश्यक कर दिया है ताकि किसी कैंडिडेट का कोई दूसरा रिजल्ट ना देख सके। तो इस प्रकार से ये नया प्रोसेस भी चेंज हो गया है रिजल्ट ओपन करने का। तो आप अपने यहाँ application number, date of birth, email ID और मोबाइल नंबर ड्रॉप करने के बाद कैप्चा कोड करेंगे, सबमिट करेंगे तो आपका रिजल्ट शो होगा। तो यहाँ जब आपका रिजल्ट शो होगा तो जो नया रिजल्ट आएगा वो सभी कैंडिडेट के लिए मान्य होगा और इसमें जो रिजल्ट की डेट है वो 30 जून 24 लिखी हुई मिलेगी। यहाँ आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ जो आपका पुराना रिजल्ट है वो 4 जून 24 को इश्यू हुआ था, लेकिन उसमें रैंक वगैरह और जो कैटेगरी रैंक है वो इस रिजल्ट में आपको चेंज मिलेंगी। इसलिए आपने यहाँ देखना है कि यहाँ 30 जून 24 जो लिखा आएगा वही रिजल्ट आपका मान्य होगा, यही रिजल्ट आपका मान्य होगा और यही रिजल्ट आपने डाउनलोड करना है। इस पर ये डेट आपने चेक कर लेनी है, वही नया रिजल्ट होगा, उसमें रैंक आएगी, नई कैटेगरी रैंक आएगी और all India rank for counselling के लिए लिखा आएगा, वही मान्य होगा। तो इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं अपना स्कोर डाउनलोड कर सकते हैं इसमें। अब री एग्जाम होगा या नहीं होगा, री नीट होगा या नहीं होगा, ये तो 8 जुलाई 24 को ही मालूम चलेगा सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद में कि 8 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट क्या डिसीजन देता है, उसके बाद ही पता लग जाएगा। और हमें ये बिल्कुल श्योरिटी है कि 8 जुलाई को ही डिसीजन आ जाएगा, क्योंकि सारे तथ्य वगैरह 8 जुलाई को ही रख दिए जाएंगे सुप्रीम कोर्ट के सामने। तो सुप्रीम कोर्ट इसके बारे में री नीट का ऑर्डर भी दे सकता है और नहीं भी दे सकता। ये 50-50% चांस है। मैं आपको प्रीवियस वीडियो में भी बता चुका हूं कि क्या 50% चांस री नीट के कैसे हैं और 50% चांस री नीट के कैसे नहीं है, इसका ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में। जैसे ही रिजल्ट आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।